हेलो फ्रेंड्स तो चलिए बना लेते हैं aloo do pyaza. ये सब्ज़ी आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो इसके लिए एक बर्तन को गर्म कर लेंगे, उसमें दो चम्मच ऑयल डाल देंगे। जब अच्छे से गर्म हो जाएगा, दो बड़ा साइज़ का आलू काट कर इसमें डाल देंगे। आलू को हम चला लेंगे इस तरह से। और फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम रखा हुआ है। लो पर हमें इसलिए पकाना है क्योंकि ये कच्चा आलू है और अगर हाई कर देंगे तो आलू अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसीलिए कभी लो और या कभी बिल्कुल हल्का सा उससे थोड़ा सा ज़्यादा फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। ये देखिए कलर अच्छे से चेंज हो चुका है और एक प्लेट में हम आलूओं को निकाल लेंगे। इसके बाद उसी तेल में हम डाल देंगे प्याज। ये प्याज हमें सिर्फ़ तीस सेकंड तक पकाना है, सॉफ्ट नहीं करना है ताकि ये हल्का सा जब ये क्रंची लगेगा तो सब्ज़ी में इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इसे भी हम निकाल लेंगे। अब डाल दिया है मैंने शिमला मिर्च और इसे भी हमें सिर्फ़ तीस सेकंड के लिए पकाना है। तो ये aloo do pyaza की सब्ज़ी है, आप चाहें तो शिमला मिर्च इसमें डालें और चाहें तो नहीं भी डालें, कोई बात नहीं है, लेकिन इसे डालने से स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ इसे डाल दिया है और इसे भी अब प्लेट में निकाल लेंगे और उसी बचे हुए तेल में हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, दो लौंग, दो इलायची और चला लेंगे। जब जीरा अच्छे से चटक जाएगा तो एक चॉप किया हुआ प्याज हम इसमें डाल देंगे और प्याज को भी हमें तब तक पकाना है जब तक अच्छे से सुनहरा नहीं हो जाता। ये वाली जो सब्ज़ी है वो बनाने में भी आसान है और खाने में तो इसका स्वाद आप पूछिए मत, जब आप बनाइएगा तो आपको पता चल जाएगा कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे जब प्याज जब तक हमारा पक रहा है तब तक के लिए हम टमाटर का पेस्ट तैयार कर लेते हैं। दो टमाटर ले लेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे और एक हरी मिर्च ले लेंगे और इसे अच्छे से मिक्सी में पीस लेंगे। और यहाँ प्याज का भी कलर अच्छे से चेंज हो गया है तो टमाटर का बनाया हुआ पेस्ट हम इसमें डाल देंगे और कम से कम तीन से चार मिनट इसे अच्छे से कुक कर लेंगे और इस समय फ्लेम को मैंने मीडियम पर रखा हुआ है। और टमाटर भी अच्छे से जल्दी से पक जाए उसके लिए हमें डाल देना है यहाँ एक चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी। इसे मिक्स कर लेंगे और तीन से चार मिनट हम इसे कुक कर लेंगे अच्छे से। तो इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये तेल सेपरेट नहीं हो जाता प्याज से और हल्दी और नमक से। ये देखिए कलर अच्छे से चेंज हो चुका है, हमारा प्याज टमाटर अच्छे से भुन चुका है। इसके बाद हम यहाँ मसाला डाल देंगे। एक छोटा चम्मच डाल दिया है मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल देंगे, वन फोर्थ कप के लगभग में है और इसे मिक्स कर लेंगे। पानी मैंने साथ के साथ इसलिए डाल दिया है ताकि जो मसाला है वो जलेगा नहीं। दो से तीन मिनट इसे हम अच्छे से और पका लेंगे। दो से तीन मिनट हो चुका है। अब हम इसमें पकाया हुआ आलू, प्याज और कैप्सिकम डाल देंगे। मसालों में हमें इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है और वन फोर्थ कप इसमें पानी डाल देंगे और सिर्फ ढककर एक मिनट के लिए ही इसे पकाना है। इसे ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाता है। ये देखिए मैंने कितना कम पानी डाला है क्योंकि मुझे यहाँ गाढ़ी सब्ज़ी ही पसंद आती है। आप चाहें तो ग्रेवी बना सकते हैं, लेकिन मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप भी सब्ज़ी को ड्राई रखिएगा, बहुत टेस्टी लगेगी।
तो अच्छे से हमने इसे मिक्स कर दिया है और इसे ढककर एक मिनट के लिए पका लेंगे। एक मिनट हो चुका है, अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। और बस कुछ सेकंड ही इसे और पकाना है गरम मसाला डालने के बाद और ये बनकर तैयार हो गया है। तो इसे बनाने में भी हमें बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है और खाने में तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है ही। और आलू तो ऐसे भी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। यदि मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ और कुछ सेकंड हो चुका है, सब्ज़ी देखिए बिल्कुल रेडी हो गई है। ड्राई सब्ज़ी मैंने बनाई है और ऊपर से अब फ्रेश धनिया पत्ता काट कर मैंने इसमें डाल दिया है और मिक्स करके अब सब्ज़ी तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे रोटी, चावल दोनों में से किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये सब्ज़ी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आप देख सकते हैं ये सब्ज़ी देखने में ही बहुत लाजवाब है। तो आप इसे कब बना रहे हैं कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।